दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel Education Tak पे। दोस्तों बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा इंटर वार्षिक परीक्षा का परीक्षा फल जारी कर दिया गया, यानी कि रिजल्ट को जारी कर दिया गया है तेईस तीन दो हज़ार चौबीस को ही, यानी कि कल के डेट में आपका रिजल्ट जारी किया गया है। अब दोस्तों रिजल्ट जारी होने के बाद बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो पास कर गए हैं और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि उदास हैं, अपने रिजल्ट से असंतुष्ट हैं, यानी कि उनका रिजल्ट मन मुताबिक नहीं आया है। बहुत सारे हमारे ऐसे बच्चे हैं, स्टूडेंट हैं, विद्यार्थी हैं जो अपने परीक्षा में अच्छा नहीं कर पाए हैं, फेल हो गए हैं, उनको क्रॉस लग गया है। बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जो परीक्षा देने गए थे बट उनका किसी भी कारणवश या जाम में फंस गए या किसी भी कारणवश परीक्षा सेंटर पे लेट से पहुंचे और उनको एंट्री नहीं मिली, यानी कि वो परीक्षा में शामिल नहीं हो पाए। और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्हें मान लीजिए कि किसी भी कारणवश वो परीक्षा फॉर्म, जो परीक्षा फॉर्म भरा गया था इंटर के लिए, वो परीक्षा फॉर्म नहीं भर पाए थे। उन सभी विद्यार्थियों के लिए और जिनका किसी भी विषय में कम नंबर आया है, रिजल्ट से असंतुष्ट है, नंबर बढ़वाना चाहते हैं, और जो भी ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका क्रॉस लग गया है वो चाहते हैं इसी सत्र में बिना किसी भी साल गैप किए हुए पास हो जाएं, तो आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से निकल कर आ रही है, जो कि आज के इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी बताएंगे कि आपका नंबर बढ़ाने के लिए किस तरह से आपको आवेदन करना होगा। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो दो से दो अधिक विषय में फेल हो गए हैं, उनको क्या करना होगा, उनको कंपार्टमेंटल की परीक्षा में कैसे शामिल होना होगा, कब से फॉर्म भरा जाएगा, कितना पैसा लगेगा, क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, ये सारी जानकारी हम आपको पूरी जानकारी इसी वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। इसलिए दोस्तों आप लोग क्या कीजिए कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, फटाफट वीडियो को अपने सभी दोस्तों के पास में शेयर कर दीजिए। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको इससे जुड़ी हर जानकारी, रिजल्ट से जुड़ी हर जानकारी आपको हर अपडेट दिया जाएगा इसी चैनल पे। और आप लोग इंटर इसी सत्र में पास हो जाइएगा, उसके बाद आप लोगों का ग्रेजुएशन में एडमिशन के लिए क्या प्रोसेस है, कैसे एडमिशन होगा, सारी जानकारी, सारी अपडेट आपको इसी चैनल पर मिलते रहेगा। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। और आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया गया है, टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। कोई भी नोटिफिकेशन, कोई भी अपडेट आएगा तो सबसे पहले वहां पे अपडेट किया जाएगा। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको पूरी जानकारी हम आपको विस्तार से बताते हैं।
तो दोस्तों देखिए, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से अभी अभी है जो कि यहाँ पे देखिए प्रेस नोट जारी किया गया, यानी कि देखिए जो भी छात्र यहाँ पे अपने नंबर से जो नंबर आया है मन मुताबिक नहीं आया है, असंतुष्ट है या बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि फेल हो गए हैं, वो किस तरह से इसी वर्ष पास हो सकते हैं, इसके लिए देखिए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से एक प्रेस नोट जारी किया गया है जिसमें आपको पूरी जानकारी बताई गई है। चलिए आपको हम आगे बता देते हैं। देखिए इस प्रेस नोट में आपको बताया गया है कि श्री आनंद किशोर अध्यक्ष बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2024 का परीक्षाफल आज दिनांक तेईस तीन दो हज़ार चौबीस को जारी किया गया। आज जारी परीक्षा फल से यदि कोई विद्यार्थी अपने किसी एक विषय या किसी भी विषय के प्राप्तांक से संतुष्ट नहीं है तो उनके लिए समिति द्वारा Scrutiny का अवसर किया जा रहा है। यानी कि आप लोग किसी भी सब्जेक्ट में आप लोगों को परीक्षा जो आपको आया है, नंबर आया है, उससे आप प्राप्तांक से संतुष्ट नहीं हैं, अगर आपको लगता है कि मेरा और नंबर मिलना चाहिए था, तो आप लोग हो जो कि इसके लिए Scrutiny का अवसर दिया जा रहा है। और Scrutiny के लिए आपको आवेदन करना होगा। तो यहाँ पे आवेदन किस प्रकार से होगा, कब से होगा, तो देखिए आगे बताया गया ऐसे विद्यार्थी अपने उस विषय की उत्तर पुस्तिकाओं के Scrutiny हेतु दिनांक 28 तीन 2024 से लेकर चार चार दो हज़ार चौबीस तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इस संबंध में विस्तृत सूचना विज्ञप्ति के माध्यम से दी जाएगी। यानी कि विस्तृत सूचना है जो कि कुछ ही दिनों में, यानी कि आज आपका हो चुका है चौबीस तारीख, एक दो दिनों में आपका विस्तृत सूचना आ जाएगा, तो हम आपको पूरी जानकारी हम आपको बताएंगे। इसीलिए आपसे बोलते हैं कि विस्तृत सूचना जैसे ही आएगा तो टेलीग्राम पे मिल जाएगा। टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है। नेक्स्ट आगे दिया गया है कि इस वर्ष इंटरमीडिएट विशेष परीक्षा 2024 के साथ साथ इंटरमीडिएट कंपार्टमेंटल परीक्षा 2024 के लिए ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म अट्ठाईस तीन अट्ठाईस तीन दो हज़ार चौबीस से लेकर चार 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 दो हज़ार चौबीस तक भरा जाएगा। यानी कि देखिए कंपार्टमेंटल की परीक्षा के लिए बताया गया और आपका विशेष परीक्षा के लिए बताया गया। विशेष परीक्षा में कौन शामिल हो सकते हैं, तो विशेष परीक्षा में कौन-कौन शामिल होंगे तो बता देते हैं कि देखिए जिनका भी परीक्षा छूट गया, बहुत सारे स्टूडेंट हैं कि लेट से गए थे, इस बार नियम लागू किया गया था कि जो भी पाँच मिनट भी लेट आएंगे तो उनको गेट बंद कर दिया गया था, उनको एंट्री नहीं लेने दिया गया था। वैसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो परीक्षा में शामिल नहीं हो पाए थे, तो उनके लिए है जो कि विशेष परीक्षा आयोजित किया जाता है। और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो परीक्षा फॉर्म नहीं भरे थे, किसी भी कारणवश उनके पास पैसा नहीं था या किसी भी कारणवश से परीक्षा फॉर्म नहीं भर पाए थे, तो उनके लिए क्या है कि विशेष परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। यानी कि जो भी ई रजिस्ट्रेशन करवा चुके हैं और परीक्षा में शामिल नहीं हो पाए थे, परीक्षा छूट गया था या आप एब्सेंट हो गए थे या किसी भी कारणवश से आपका है जो कि यहाँ पे परीक्षा नहीं दे पाए थे, तो विशेष परीक्षा में आप लोग शामिल हो सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, तो अट्ठाईस तीन से चार चार दो हज़ार चौबीस तक परीक्षा फॉर्म भरा जाएगा और इस कंपार्टमेंटल का भी परीक्षा फॉर्म भरा जाएगा। और कंपार्टमेंटल वही स्टूडेंट दे सकते हैं जो दो विषय में फेल हो गए हैं, वो उसी विषय के, यानी कि जिस विषय में आप लोग फेल हो गए हैं उसी विषय का आप लोग केवल परीक्षा फॉर्म भरेंगे और उसी विषय का आपको परीक्षा होगा। तो ये आपका कंपार्टमेंटल परीक्षा होगा और ये आपका अट्ठाईस तीन दो हज़ार चौबीस से भरा जाएगा। और इसके लिए पैसा क्या कितना लगेगा ये हम आपको आगे थोड़ा सा देर में बताते हैं। यहाँ पे देखिए बताया गया है समिति द्वारा इंटरमीडिएट विशेष परीक्षा 2024 और इंटरमीडिएट कंपार्टमेंटल परीक्षा 2024 का परीक्षा फल 31 मई 2024 तक जारी करने का लक्ष्य रखा गया। यानी कि इसका देखिए जो परीक्षा आपका लिया जाएगा उसका यहाँ पर रिजल्ट जारी करने का आपको यहाँ पर लक्ष्य रखा गया, यानी कि उसका डेट भी बता दिया गया है ताकि इस परीक्षा में सम्मिलित होने वाले विद्यार्थियों का एक वर्ष खराब नहीं हो और इसी सत्र में उच्च शिक्षा ग्रहण करने के लिए शिक्षण संस्थानों में नामांकन ले सके। इस संबंध में विस्तृत सूचना विज्ञप्ति के माध्यम से बाद में की जाएगी। तो ये हो गया आपका, ये आपका कंपार्टमेंटल और विशेष परीक्षा और scrutiny के लिए। अब बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं कि हम परीक्षा फॉर्म भरने जाएंगे तो कितना पैसा लगेगा, तो हम आपको पिछले साल का जो नोटिफिकेशन था, यानी कि जो आपका विस्तृत नोटिफिकेशन जारी किया गया था कंपार्टमेंटल का और आपका विशेष परीक्षा फॉर्म भरने के उसमें कितना पैसा लगता है, तो उसके बारे में हम आपको बताते हैं पिछले साल के नोटिफिकेशन के अनुसार। सो दोस्तों यहाँ पे देखिए बहुत सारे छात्र का मैसेज और कमेंट आ रहा था कि कंपार्टमेंटल जो परीक्षा फॉर्म भरा जाएगा उसमें कितना प्रति परीक्षार्थी को आपको यानी कि फ़ी लगेगा, और ये फ़ी आपको जो कि कॉलेज में जमा करना होगा और कॉलेज से ही आपका परीक्षा फॉर्म कंपार्टमेंटल और आपका विशेष परीक्षा जो होगा उसका फॉर्म कॉलेज से ही आपको भरा जाएगा। तो देखिए ये हम आपको 2023 का बता रहे हैं क्योंकि अभी विस्तृत नोटिफिकेशन 2024 का नहीं आया है। इसी के आसपास जो आपका यहाँ पे फ़ी रहा है, फ़ी जो दिया गया इसी के आसपास रहने वाला है। तो देखिए यहाँ पर आपको दिया गया है परीक्षा आवेदन पत्र का शुल्क यहाँ पर डेढ़ सौ रुपया, परीक्षा शुल्क दो सौ साठ रुपया, लोकल लेवी, यानी कि टोटल यहाँ पे औपबंधिक अंक पत्र जो मार्कशीट ये सब मिलता है, प्रोविजनल माइग्रेशन सभी कुछ मिलाकर यहाँ पे देखिए दिया गया है कितना, तो नीचे आपको दिया गया है चौदह सौ तीस रुपया, यानी कि इसी के आसपास है जो कि आपका परीक्षा फॉर्म आप लोग कंपार्टमेंटल का परीक्षा देंगे या आप लोग विशेष परीक्षा में शामिल होंगे तो इसी के आसपास आपका परीक्षा फी लगने वाला है। देखिए यहाँ पे आपको नीचे दिया गया ऑनलाइन शुल्क सहित कुल परीक्षा एवं अन्य शुल्क दिया गया है चौदह सौ तीस रुपया, तीस सौ कला वाणिज्य विज्ञान संकाय के समन्वित एवं क्वालिफाइंग परीक्षार्थी के लिए अनुमति शुल्क दिया गया तीन सौ चालीस और व्यवसायिक पाठ्यक्रम के समुन्नत परीक्षार्थी के लिए अनुमानित शुल्क 340 और यहाँ पे देखिए सिर्फ व्यवहारिक पाठ्यक्रम के परीक्षार्थियों के लिए व्यवहारिक परीक्षा शुल्क 400 दिया गया। देखिए नीचे विभिन्न कोटि के परीक्षार्थियों के लिए कुल निर्धारित शुल्क भी यहाँ पे बताया गया। देखिए यहाँ पे परीक्षार्थी का कोटि है नियमित स्वतंत्र पूर्ववर्ती परीक्षार्थी जो प्रथम बार आवेदन भरेंगे के लिए यहाँ पे चौदह सौ तीस रुपया है। समुन्नत एवं क्वालिफाइंग परीक्षार्थी के लिए सत्रह सौ सत्तर रुपया है और व्यवसायिक पाठ्यक्रम के नियमित कोटि के परीक्षार्थियों के लिए अठारह सौ तीस रुपया आपका है जो कि यहाँ पे फी लगने वाला है।
और व्यावसायिक पाठ्यक्रम के समुन्नत कोटि के परीक्षार्थियों के लिए इक्कीस सौ सत्तर रुपये। उसके बाद यहाँ पे आगे बढ़ते हैं तो आगे आपको दिया गया है, देखिए यहाँ पे व्यावसायिक पाठ्यक्रम के पूर्ववर्ती अनु अनुत्तीर्ण परीक्षार्थी के लिए चौदह सौ नब्बे रुपया, पूर्ववर्ती अनुत्तीर्ण परीक्षार्थी कला विज्ञान और वाणिज्य संकाय के लिए दस सौ नब्बे। इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2023 में कंपार्टमेंटल परीक्षा के रूप में सम्मिलित होने के लिए देखिए यहाँ पे नौ सौ साठ रुपये जो कि आपको लगेगा। यानी कि देखिए 2023 में आप लोग इसी वर्ष जो कल आपका रिजल्ट आया है इसमें आप लोग है जो कि यहाँ पे किसी विषय में फेल हो गए, क्रॉस लग गया और आप लोग है जो कि जिस विषय में फेल हुए उस विषय का परीक्षा फॉर्म भरकर आप लोग कंपार्टमेंटल परीक्षा देना चाहते हैं तो आपको नौ सौ साठ रुपये आपको लगने वाला है। ये दोस्तों हम आपको बताएं ये आपका 2023 का है, ये 2024 का नहीं है, क्योंकि 2024 का अभी विस्तृत नोटिफिकेशन नहीं आया है। इसमें थोड़ा बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने के बाद ही आपको पता चलेगा। तो आपको किस तरह से जो कि आपको scrutiny के लिए आवेदन करना है, तो चलिए हम आपको लेकर चलते हैं अपने ऑफिशियल वेबसाइट से, जहां से आप लोगों का scrutiny का फॉर्म भरा जाएगा। आप लोग देख लीजिए किस तरह से आपका परीक्षा जो आपका scrutiny का फॉर्म भरना है। दोस्तों scrutiny का फॉर्म भरने के लिए आपको क्या करना होगा, देखिए यहाँ पे आपको क्या करना होगा, गूगल में आ जाना है, गूगल के सर्च बॉक्स में जाना दोस्तों, Education Tak टाइप करना है सर्च बॉक्स में। आपको बाद उसके बाद यहाँ पर देखिए इस तरह से Education Tak का वेबसाइट आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो दोस्तों लेटेस्ट अपडेट में यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे, नीचे जैसे ही आइएगा तो लेटेस्ट अपडेट में Bihar board twelfth scrutiny form apply 2024 आपको देखने को मिल जाएगा। फेल एवं कम नंबर वाले छात्र जल्दी बढ़ाओ नंबर, इस पर क्लिक कर देना है। और इस पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपको पूरी जानकारी, आपको scrutiny से रिलेटेड पूरी जानकारी बताया गया है कि कैसे नंबर बढ़ाया जाता है, कैसे कॉपी चेक होता है, रीचेकिंग होता है, कब से कब तक होगा, ये सारी जानकारी आपको बताया गया है, कितना पैसा लगेगा। देखिए जो भी छात्र scrutiny करवाना चाहते हैं प्रति विषय, यानी कि एक विषय का एक सौ बीस रुपये पिछले वर्ष लगा है, इस वर्ष भी शायद आपको इतना ही लगेगा। तो एक, एक विषय में आप लोग करवाना चाहते हैं तो एक सौ बीस रुपये आपको पेमेंट करना होगा। अगर दो विषय का करवाते हैं तो दो सौ चालीस, तीन विषय का तीन सौ साठ, चार विषय का आप लोग करवाते हो, फिर से ये कॉपी रीचेकिंग होता है। तो ये आपको इसकी जानकारी सब बताया गया है, कितना नंबर बढ़ता है, कैसे क्या करना है, पूरी जानकारी आप लोग समझ लीजिएगा। नीचे की ओर आ जाइएगा और यहाँ पे इम्पोर्टेंट लिंक में आइएगा दोस्तों, तो यहाँ पे देखिए B S C B twelfth result scrutiny form यहाँ पे अप्लाई नाउ का आपका बटन दिया गया है, यहीं से आप लोग क्लिक करके आप लोग है जो कि scrutiny का फॉर्म भर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। इसके बारे में आपको जानकारी यहाँ पे बताई गई है किस तरह से आपको जो कि स्टेप बाय स्टेप फॉर्म भरना है। और इसके लिए जैसे ही scrutiny का फॉर्म भरा जाएगा तो हम आपको इसके लिए हम आपको एक डिटेल वीडियो बना देंगे, एक स्टूडेंट का करके दिखा देंगे कैसे scrutiny का फॉर्म आप लोग खुद से मोबाइल से भर सकते हैं। तो आप लोग अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के पास में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए।